Examdwar चैनल पर स्वागत है। लाइक करें हमारे वीडियोज़ को, साथ ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिलते रहे।
हेलो फ्रेंड्स, मैं इंद्रजीत आपके अपने यूट्यूब चैनल Examdwar में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हाजिर हूं इस वक्त एक नए सेशन में और इसमें हम बात करेंगे CTET 2021 को लेकर। CTET 2021 का नोटिफिकेशन 20 जून तक आने वाला था, हालांकि अभी अभी 21 जून है और 21 जून तक ये नोटिफिकेशन नहीं जारी किया गया है। तो बहुत जल्दी ही नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और आप लोगों से फॉर्म फिल करवा लिया जाएगा, साथ ही एग्जाम भी ले लिया जाएगा। तो क्योंकि अभी कोरोना का स्थिति बहुत ही शांत है, कोरोना का स्थिति नॉर्मल हो चुका है, तो उम्मीद है बहुत जल्दी ये नोटिफिकेशन जारी किया जाए। तो इसी को देखते हुए हम लोग CTET की तैयारी शुरू करते हैं और आज पहला टॉपिक के साथ, पहले दिन के पहले टॉपिक के साथ शुरू करते हैं। हमारा पहला टॉपिक टॉपिक क्या है? विकास की अवधारणा। विकास की अवधारणा से शुरू करते हैं और उससे पहले हम देख लेते हैं कि CTET CTET का सिलेबस क्या है। तो चलिए देखते हैं CTET का सिलेबस। CTET में दो पेपर होते हैं। CTET में दो पेपर होते हैं, एक पेपर वन और पेपर टू। तो जो पेपर वन होता है उसमें क्या क्या पूछा जाता है? तो पेपर वन में सबसे पहले CDP चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी पूछा जाता है। ये तीस क्वेश्चन होता है, तीस नंबर का होता है। इसमें पांच सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं पेपर वन में, और पेपर टू में चार सब्जेक्ट होते हैं। तीन सब्जेक्ट इसी से होते हैं और एक सब्जेक्ट आपका जो आपका सब्जेक्ट होता है वो होता है। तो पेपर वन का पहले देख लेते हैं। CDP पूछा जाता है, लैंग्वेज वन कंपलसरी होता है और लैंग्वेज टू, ये दोनों कंपलसरी सब्जेक्ट है। लैंग्वेज वन में आप हिंदी ले सकते हैं या इंग्लिश ले सकते हैं। फिर लैंग्वेज टू में या तो आप हिंदी लीजिए या इंग्लिश लीजिए। तो लैंग्वेज वन लैंग्वेज टू यानी हिंदी इंग्लिश, चाइल्ड पेडागॉजी हो गया, और दो होता है, एक Math होता है और दूसरा इन्वायरमेंट होता है। तो ये पांच सब्जेक्ट होते हैं पेपर वन में, और ये पांचों में कितने तीस तीस प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। ये देख सकते हैं तीस तीस प्रश्न पूछे जाएंगे और सभी तीस तीस नंबर के होंगे, यानी पर क्वेश्चन एक नंबर होगा। टोटल क्वेश्चन टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं और डेढ़ सौ का आपका एग्जाम होगा। कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है CTET में। चलिए सेम इसी तरह होगा, लेकिन उसमें थोड़ा सा अलग होगा। पेपर टू, पेपर टू में भी सेम इसी तरह होगा। क्या CDP child development and pedagogy ये कंपलसरी होता है, लैंग्वेज वन कंपलसरी होता है और लैंग्वेज टू कंपलसरी होता है। इसमें ये तीनों कंपलसरी होंगे। लैंग्वेज वन में वही हिंदी या इंग्लिश ले लीजिए, या फिर इसमें हिंदी ले लीजिए या इंग्लिश ले लीजिए। हिंदी इंग्लिश हिंदी इंग्लिश, यानी कि एक हिंदी एक इंग्लिश पक्का होगा। एक CDP होगा चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी, ये होगा तीस नंबर तीस नंबर तीस नंबर, तीस क्वेश्चन तीस क्वेश्चन तीस, यानी नब्बे नंबर नब्बे क्वेश्चन ये होगा। और बाकी जो भी आपका सब्जेक्ट है, या Math है, साइंस है, जो भी है, आप साइंस टीचर बनना चाहते हैं तो साइंस लीजिएगा, या फिर सोशल साइंस है, तो इसमें से आपके साठ क्वेश्चन रहेंगे और आपके साठ नंबर के रहेंगे। तो ये हो गया आपके पेपर टू का। यानी पेपर टू में भी आपके चार सब्जेक्ट से पूछेंगे, हिंदी इंग्लिश कंपलसरी होंगे, चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी यानी कि CDP, आप देख सकते हैं क्या थी, मैं बता लेता हूँ, फिर अपना टॉपिक शुरू करेंगे। और जब शुरू करेंगे तो सीधे शुरू करेंगे, उसके बाद फिर क्वेश्चन आंसर भी करते चलेंगे बाद में, ये टॉपिक खत्म होते ही। तो पेपर वन में क्या होगा, पाँच हो गए, CDP CDP हो गए, मैथ हो गया, इन्वायरमेंट हो गया और हिंदी इंग्लिश हो गया। लेकिन पेपर टू में क्या हो गया, CDP हो गया, हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, ये तो रहेंगे वही। और एक आपका सब्जेक्ट जो एडिशनल सब्जेक्ट होगा, आपको चाहे SST का कोई सब्जेक्ट हो या फिर साइंस का सब्जेक्ट हो या फिर मैथ का सब्जेक्ट, ये आपके रहेंगे पेपर टू में। तो पढ़ना, अगर आप एक CDP पढ़ते हैं तो इससे पेपर वन और पेपर टू दोनों में फ़ायदा हो जाएगा आपको, ठीक है। मैथ पढ़ते हैं तो मैथ से सिर्फ पेपर वन में, और फिर इंग्लिश और हिंदी ये भी पढ़ते हैं तो ये आपको दोनों में फ़ायदा हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपने CTET के पहले अपने टॉपिक के साथ। आप हमारे चैनल चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। पिछले बार, पिछले साल हमने चैनल की शुरुआत की थी और उसमें CTET साथ ही STET के बहुत सारे अभ्यर्थियों ने इस चैनल से जुड़े और उन्होंने अच्छे नंबर से पास किया। साथ ही STET क्वालिफाई किया है बहुत से अभ्यर्थियों ने और CTET बहुत से अभ्यर्थियों ने पास किया है। तो आप भी जुड़ जाइए अगर हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो। चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और चलिए शुरुआत करते हैं अपने पहले टॉपिक के साथ। क्या है? विकास की अवधारणा। हमने पहले ही टॉपिक में दे रखा है विकास की अवधारणा एवं अधिगम से संबंध। तो हम सबसे पहले आज करेंगे क्या? विकास की अवधारणा। चलिए देखते हैं विकास की अवधारणा क्या है। कंसेप्ट ऑफ डेवलपमेंट। विकास की अवधारणा क्या है? Concept of development. चलिए आप यहाँ देख सकते हैं, ये हमने इसलिए दिया है ताकि आपको ये समझ में आए क्या है ये। इस जो टॉपिक हम शुरू कर रहे हैं उससे इतने सारे प्रश्न कब कब पूछे गए हैं ये सारे दे रखे हैं, कब कौन से प्रश्न पूछे गए हैं, कित, कितने प्रश्न इस टॉपिक से आए हैं। आप देख सकते हैं वर्ष 2011 में एक प्रश्न, 12 में दो प्रश्न, 13 में एक प्रश्न, 14 में एक प्रश्न, 15 में छः प्रश्न। देख सकते हैं 2015 में इस टॉपिक से छः प्रश्न पूछे गए हैं, 2016 में चार प्रश्न पूछे गए हैं। इस तरह ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं इस टॉपिक की विकास की अवधारणा के साथ। विकास की अवधारणा है क्या? सबसे पहले विकास क्या है? तो विकास जीवन पर्यंत चलने वाली एक निरंतर प्रक्रिया है। ये आपसे पूछ लेगा विकास कौन सी प्रक्रिया है, चार ऑप्शन दे देगा, निरंतर, रुक रुक कर, रुक कर चलने वाली या समानांतर प्रक्रिया है। तो इस तरह से आपसे यहाँ से शुरुआत ही किया हमने और पहला क्वेश्चन आपको मिल गया क्या है विकास। तो आपसे पूछ लेगा जो हमने बताया अभी, उसमें से चार टॉपिक, चार पॉइंट दे देगा, उसमें से कोई एक सही करना होगा। तो सबसे पहले विकास जीवन पर्यंत चलने वाली एक निरंतर प्रक्रिया है, ये आपको याद रखा है क्या, जीवन पर्यंत और निरंतर प्रक्रिया है। चलिए आगे देखते हैं। विकास की प्रक्रिया में बालक का शारीरिक, ये भी याद रखना है, विकास की प्रक्रिया में बालक का शारीरिक, क्रियात्मक, संज्ञानात्मक और भाषागत, संवेगात्मक एवं सामाजिक विकास होता है। कौन कौन से विकास होता है? तो सबसे पहले शारीरिक यानी फिजिकल, क्रियात्मक यानी मोटर, संज्ञानात्मक यानी कॉग्निटिव, भाष भाषागत यानी लैंग्वेज, संवेगात्मक यानी इमोशनल और सामाजिक यानी सोशल विकास होता है। हो गया विकास की अवधारणा, कौन कौन से विकास होता है बालक में। चलिए आगे देखते हैं। बालक में आयु के साथ होने वाले गुणात्मक एवं परिमाणात्मक परिवर्तन सामान्यतः देखे जाते हैं। बालक में क्रमबद्ध रूप से होने वाले सुसंगत परिवर्तन की क्रमिक श्रृंखला को ही क्या कहते हैं? विकास कहते हैं। चलिए अब देखते हैं अरस्तु महोदय साहब ने क्या कहा था। अरस्तु महोदय ने कहा था विकास आंतरिक एवं बाह्य कारणों से व्यक्ति में परिवर्तन है। ये आपसे सीधे पॉइंट वाइज पूछ लेगा और अरस्तु ने चार ऑप्शन दे देंगे, उसमें से पूछेगा अरस्तु के अनुसार कौन सा कथन सत्य है, तो ये डायरेक्ट आपको ये कथन आ जाएगा और कहेगा कौन सा कथन सत्य है। चार, चार, चार कथन इस तरह इस टाइप से आपको दिए होंगे, तो कहेगा अरस्तु का कथन कौन सा है, तो ये आपको सीधा याद रखना है। क्या अरस्तु के अनुसार, अरस्तु ने कहा था विकास आंतरिक एवं बाह्य कारणों से व्यक्ति में परिवर्तन है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्या है। अगला है विकास के अभिलक्षण। अब विकास के अभिलक्षण क्या है? तो विकास एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है जो गर्भधारण से लेकर मृत्यु पर्यंत चलती रहती है। यह भी आपसे पूछ लेगा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया जो कब से कब तक होती है, तो गर्भधारण से लेकर मृत्यु पर्यंत तक चलती रहती है। मनोवैज्ञानिकों ने विकास के विभिन्न अभिलक्षणों को बताया है जो इस प्रकार है। कौन कौन से हैं आइए देखते हैं। विकासात्मक परिवर्तन प्रायः व्यवस्थित, प्रगतिशील और नियमित होते हैं। क्या? व्यवस्थित, प्रगतिशील और नियमित होते हैं। साथ ही सामान्य से विशिष्ट और सरल से जटिल और एकीकृत से क्रियात्मक स्तरों की ओर अग्रसर होने के दौरान प्रायः ये क्रम का अनुसरण करते हैं। आपसे पूछ लेगा विकास कौन से क्रम का अनुसरण करते हैं, तो विकास एक क्रम का अनुसरण करते हैं, कौन से? तो ये सामान्य से विशिष्ट, सरल से जटिल और एकीकृत से क्रियात्मक स्तरों की ओर अग्रसर होने के दौरान एक क्रम का अनुसरण करते हैं। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है। विकास बहुआयामी होता है, ये भी आपसे पूछ लेगा। विकास क्या होता है? बहुआयामी, मल्टी डायमेंशनल होता है, अर्थात कुछ क्षेत्रों में यह बहुत तीव्र गति से होता है जबकि कुछ क्षेत्रों में धीमी गति से होता है, इसी को बहुआयामी कहते हैं। चलिए अगला देखते हैं। विकास बहुत ही लचीला होता है। जो भी मैं ये आप, आपको सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट बता रहा हूँ, जो भी ये मैं लाल से घेरा कर रहा हूँ वो एक पॉइंट है, डायरेक्ट उसी तरह आपको पॉइंट से क्वेश्चन बनाना है, पॉइंट से ही आंसर देना है। तो विकास क्या होता है? विकास बहुत ही लचीला होता है। इसका तात्पर्य क्या है? तो व्यक्ति अपने पिछली विकास दर की तुलना में किसी विशेष क्षेत्र में अपेक्षाकृत आकस्मिक रूप से अच्छा सुधार प्रदर्शित कर सकता है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्या है। तो अगला है हमारा विकासात्मक परिवर्तनों में प्रायः परिपक्वता में क्रियात्मकता के स्तर पर उच्च स्तरीय वृद्धि देखने में आती है। उदाहरण स्वरूप शब्दावली के आकार और जटिलता में वृद्धि, परंतु इस प्रक्रिया में कोई कमी अथवा क्षति भी निहित हो सकती है, जैसे हड्डियों के घनत्व में कमी या वृद्धावस्था में याददाश्त का कमजोर होना। आगे देखते हैं विकासात्मक विकासात्मक परिवर्तन मात्रात्मक यानी क्वांटिटेटिव हो सकते हैं। क्या विकास क्या हो सकता है? क्वांटिटेटिव यानी मात्रात्मक हो सकते हैं, जैसे आयु बढ़ने के साथ कद बढ़ना अथवा गुणात्मक जैसे मूल्यों का निर्माण। आगे क्या है? तो किसारा किशोरावस्था के दौरान शरीर के साथ साथ संवेगात्मक, सामाजिक और संज्ञानात्मक क्रियात्मकता में भी तेजी परिवर्तन दिखाई देते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। हम, हम इस तरह ही रोज़ वीडियो लाते रहेंगे जो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे। चलिए आगे देखते हैं अगला क्या है, विकास के आयाम। और विकास के कौन-कौन से आयाम हैं ये बारे में देखते हैं। मनोवैज्ञानिकों ने अध्ययन की सुविधा के दृष्टिकोण से विकास को निम्नलिखित भागों में बांटा है। कितने भागों में बांटा है तो आइए देखते हैं। पहला है उन्होंने दिया है क्या, शारीरिक विकास। विकास कौन कौन से हैं अब ये देखते हैं। तो पहला हो गया शारीरिक विकास। शरीर के बाह्य परिवर्तन जैसे ऊंचाई, शारीरिक अनुपात में वृद्धि इत्यादि जिन्हें स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। क्या शारीरिक विकास कौन सा हुआ? वे विकास जिन्हें स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है, जैसे ऊंचाई हो गया, शारीरिक अनुपात में वृद्धि हो गया, किंतु शरीर के आंतरिक अवयवों के परिवर्तन बाहर रूप से दिखाई तो नहीं पड़ते, किंतु शरीर के भीतर इनका समुचित विकास होता रहता है। चलिए आगे देखते हैं। प्रारंभ में शिशु अपने हर प्रकार के कार्यों के लिए दूसरों पर निर्भर रहता है। धीरे धीरे विकास की प्रक्रिया के फलस्वरूप वो अपनी आवश्यकताओं के पूर्ति में सक्षम हो जाता है। शारीरिक विकास पर बालक के आनुवंशिक गुणों का प्रभाव देखा जा सकता है। यह भी एक पॉइंट है। क्या शारीरिक विकास पे बालक के आनुवंशिक गुणों का प्रभाव होता है या नहीं होता है? तो होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला पॉइंट क्या है हमारा। अगला पॉइंट है बालक की वृद्धि एवं विकास के बारे में शिक्षकों को पर्याप्त जानकारी इसलिए भी रखना अनिवार्य है क्योंकि बच्चों की रुचियां, इच्छाएं, दृष्टिकोण एवं एक तरह से उनका पूर्ण व्यवहार शारीरिक वृद्धि एवं विकास पर ही निर्भर करता है। बच्चों की शारीरिक वृद्धि एवं विकास के सामान्य ढांचे से परिचित होकर अध्यापक यह जान सकता है कि एक विशेष आयु के बच्चों पर क्या आशा की जा सकती है। चलिए वो था हमारा पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है? मानसिक विकास। अब मानसिक विकास देख ले, देख लेते हैं क्या है। तो संज्ञानात्मक या मानसिक विकास से तात्पर्य बालक की उन सभी मानसिक योग्यताओं एवं क्षमताओं में वृद्धि और विकास से है जिसके परिणाम स्वरूप विभिन्न प्रकार की समस्याओं को सुलझाने में अपनी मानसिक शक्तियों का पर्याप्त उपयोग कर पाता है, जैसे कल्पना करना, स्मरण करना, विचार करना, निरीक्षण करना, समस्या समाधान करना, निर्णय लेना इत्यादि योग्यता संज्ञानात्मक विकास के फलस्वरूप ही विकसित होते हैं। चलिए आगे देखते हैं अगला पॉइंट क्या है। हमारा अगला पॉइंट है सांवेगिक विकास। हम इसमें हम इसमें वो टॉपिक कवर करेंगे जो आपको एग्जाम में सीधे पूछे जाते हैं, तो हम पॉइंट टू पॉइंट बताएंगे और जो पॉइंट इंपॉर्टेंट होगा उसे आप जरूर नोट कर लीजिएगा। तो तीसरा क्या है? सांवेगिक विकास। अब संवेग, संवेग मतलब भाव, तो ये, ये वही है सांवेगिक विकास यानी भाव का विकास। चलिए देखते हैं क्या है संवेग, जिसे भाव भी कहा जाता है, का अर्थ होता है ऐसी अवस्था जो व्यक्ति के व्यवहार को प्रभावित करती है। सांवेगिक विकास क्या है? इसमें व्यक्ति के व्यवहार को प्रभावित करता है, जैसे भय हो गया, क्रोध हो गया, घृणा, आश्चर्य, स्नेह, खुशी इत्यादि संवेग के उदाहरण है। बालक में आयु बढ़ने के साथ ही इन संवेगों का भी विकास होता है। चलिए आगे देखते हैं अगला पॉइंट क्या है। बालक के संतुलित विकास में उसके संवेगात्मक विकास की अहम भूमिका होती है। किसकी? संवेगात्मक विकास की, यानी बालक के विकास में संवेग की अहम भूमिका होती है, ये आपको याद रखना है। बालक के संवेगात्मक विकास पर परिवार पारिवारिक वातावरण भी बहुत प्रभाव डालता है। ये आपसे सीधे पॉइंट पूछ लेगा, परिवार क्या बालक के विकास में कौन कौन से शामिल है, तो आपसे पूछ लेगा संवेगात्मक विकास की अहम भूमिका ये हो रहेगा, फिर एक परिवार पारिवारिक वातावरण रहेगा, एक दो और रहेगा और पूछ लेगा कौन सा नहीं होगा, इस टाइप से आपसे पूछ लेगा। तो क्या क्या जरूरी है बालक के विकास में? संवेगात्मक विकास में अहम भूमिका होगा, साथ ही पारिवारिक वातावरण भी महत्वपूर्ण भूमिका होगा। विद्यालय के परिवेश और क्रियाकलापों को उचित प्रकार से संगठित कर अध्यापक बच्चों के संवेगात्मक विकास में भरपूर योगदान दे सकते हैं। ये तीनों दे दिया आपको, चौथा दे देगा कोई और तो वो आपको गलत हो जाएगा, यानी उसे गलत करना होगा। या पूछ लेगा कौन सा शामिल है, तो ये तीनों शामिल है, तो लास्ट ऑप्शन होगा ये तीनों, तो ये तीनों हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्या है, चौथा नंबर है क्रियात्मक विकास। अब क्रियात्मक विकास क्या है, तो क्रियात्मक विकास का अर्थ होता है व्यक्ति की कार्य करने की शक्तियों, क्षमताओं या योग्यताओं का विकास, इसको कहते हैं क्रियात्मक विकास। क्रियात्मक शक्तियों, क्षमताओं या योग्यताओं का अर्थ होता है ऐसी शारीरिक गतिविधियां या क्रियाएं जिनको संपन्न करने के लिए मांसपेशियों एवं तंत्रिकाओं की गतिविधियों के संयोजन की आवश्यकता होती है, जैसे चलना, बैठना इत्यादि। आगे चलते हैं, अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट क्या है, भाषीय विकास। भाषीय विकास क्या है? भाषा के विकास को एक प्रकार से संज्ञानात्मक यानी भावनात्मक विकास माना जाता है। भाषा के माध्यम से बालक अपने मन के भावों, विचारों को एक दूसरे के सामने रखता है एवं दूसरे के भावों, विचारों एवं भावनाओं को समझता है। भाषाई ज्ञान के अंतर्गत बोलकर विचारों को प्रकट करना, संकेत के माध्यम से अपनी बात रखना तथा लिखकर अपनी बातों को रखना इत्यादि को भी सम्मिलित किया जाता है। किसके अंतर्गत? भाषीय विकास के अंतर्गत। चलिए आगे देखते हैं, इसी में अगला पॉइंट है, बालक छः से एक वर्ष के बीच, छः माह से एक वर्ष के बीच कुछ शब्दों को समझने एवं बोलने लगता है। तीन वर्ष की अवस्था में वह कुछ छोटे वाक्यों को बोलने लगता है। पंद्रह से सोलह वर्ष के बीच काफ़ी शब्दों की समझ विकसित हो जाती है। भाषाई विकास का क्रम एक क्रमिक विकास होता है। आपसे पूछ लेगा भाषाई विकास का विकास कैसे होता है, तो ये एक क्रमिक विकास होता है, इसके माध्यम से कौशल में वृद्धि होती है। अब है सामाजिक विकास, छठा पॉइंट है क्या, सामाजिक विकास।
सामाजिक विकास का शाब्दिक अर्थ होता है समाज के अंतर्गत रहकर विभिन्न पहलुओं को सीखना। समाज के अंतर्गत ही चरित्र निर्माण, अच्छा व्यवहार, सद्गुण तथा जीवन से संबंधित व्यवहार, शिक्षा इत्यादि का विकास होता है। आगे देखते हैं अगला पॉइंट क्या है। तो अगला पॉइंट है वृद्धि। आप तो ये हमारे सात पॉइंट हैं बालक के विकास से। ये आपको सातों पॉइंट याद रखने हैं। आप एक पेन और पेपर लेकर उसमें ये सातों पॉइंट नोट कर लीजिएगा। इसमें जो जो पॉइंट हमने बताया वो भी इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट देकर जो भी है वो लिखिएगा, उसके नीचे अगर हमने कोई बताया है पॉइंट तो वो पॉइंट आपको नोट कर लेना, क्योंकि वो सीधे आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। चलिए आगे देखते हैं वृद्धि। अब है वृद्धि। वृद्धि क्या है? वृद्धि यानी ग्रोथ। तो वृद्धि क्या है, आइए जानते हैं वृद्धि के बारे में। वृद्धि का अर्थ होता है बालकों की शारीरिक संरचना का विकास, जिसके अंतर्गत लंबाई, भार, मोटाई तथा अन्य अंगों का विकास आता है। वृद्धि की प्रक्रिया आंतरिक एवं बाह्य दोनों रूप से होती है। यह एक निश्चित आयु तक होती है। आपसे पूछ लेगा वृद्धि कब तक होती है, ये डायरेक्ट आपसे पूछ लेगा वृद्धि कब तक होती है, तो वृद्धि एक निश्चित आयु तक ही होती है। वृद्धि हमेशा नहीं चलती रहती है, वृद्धि निश्चित आयु तक ही होती है। चलिए ये आपको दे रखा है, तो ये आपको याद रखा है पॉइंट। एक निश्चित आयु तक ही होती है तथा भौतिक पहलू में ही संभव है। वृद्धि पर आनुवंशिकता का सकारात्मक एवं नकारात्मक दोनों प्रभाव पड़ता है। ये भी आपसे पूछ लेगा वृद्धि पर कौन सा प्रभाव पड़ता है, तो आनुवंशिकता का सकारात्मक एवं नकारात्मक दोनों प्रभाव पड़ता है। अब है वृद्धि एवं विकास में अंतर। वृद्धि एवं विकास का प्रयोग लोग प्रायः पर्यायवाची शब्द के रूप में करते हैं। क्या? वृद्धि और विकास को लोग समझते हैं दोनों एक दूसरे के समानार्थी है, लेकिन ऐसा नहीं है, समानार्थी नहीं है, पर्यायवाची शब्द नहीं है, दोनों दोनों में अंतर है और वो अंतर अभी हम नीचे टॉपिक में बात करेंगे। वृद्धि एवं विकास का प्रयोग लोग प्रायः पर्यायवाची शब्द के रूप में करते हैं। अवधारणा अवधारणात्मक रूप से देखा जाए तो इन दोनों में अंतर होता है, वृद्धि अलग है और विकास अलग है। इसका हम नेक्स्ट टॉपिक में बात करेंगे। ये टॉपिक यहीं समाप्त होता है। तो नेक्स्ट टॉपिक में हम क्या बात करेंगे, वृद्धि और विकास में अंतर, और साथ ही इसका भाग टू, ये टॉपिक वन का भाग दो आएगा, इसमें हम बात करेंगे और उसके फिर कुछ प्रश्न करेंगे। तो आपको ये सेशन कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Examdwar चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब के बगल में एक बेल आइकन है, इसे भी प्रेस कर ले ताकि हर हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही इसे अपने सभी दोस्तों में, अपने सभी WhatsApp group, Facebook ग्रुप, इसे सब में शेयर कर दें। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।